Hello friends, welcome to wifistudy live. मैं संजीव राठौर आप सबका स्वागत करता हूं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन में। SSC MTS के एग्जाम्स में हर टॉपिक से लगभग क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कुछ एक टॉपिक को छोड़ दिया जाए तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट छोड़ दो, पैसिव वॉइस छोड़ दो, बाकी हर टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं। बात करते हैं आज के टॉपिक की। आज का टॉपिक है आर्टिकल। इस टॉपिक से कई क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और स्टूडेंट गलत भी कर रहे हैं। अगर आपके भी क्वेश्चन गलत हो रहे हैं तो इस सेशन को ध्यान से देखना। मॉर्निंग शोज की अगर मैं बात करूं तो इस चैनल पर सुबह से लेकर के रात तक क्लासेस चल रही हैं, जिसमें साढ़े छह बजे करंट अफेयर्स, सात पैंतालीस पर मेरा वो कैप शो और आठ बजे द एडिटोरियल शो। उसके बाद नौ बजे से लेकर के ग्यारह बजे तक आपके लिए रेलवे की क्लासेस होती हैं। ग्यारह बारह, दस, ग्यारह और बारह बजे ईपीएफओ ssc की क्लासेस हैं। ग्यारह बजे, बारह बजे, एक बजे और दो बजे ये आपके लिए सीएचएसएल का कंप्लीट फ्री बैच है जो यूट्यूब पर रेगुलर चलेगा। उसके बाद है आईबीपीएस पीओ क्लर्क की फाउंडेशन बैचेस तीन बजे, चार बजे और पांच बजे। फिर आता है आपके लिए एमटीएस की क्लासेस छह बजे, साढ़े छह, सात बजे और साढ़े सात बजे। उसके बाद आईबीपीएस आरआरबी की ग्रामीण बैंक की क्लासेस छह बजे और सात बजे। फिर ज्योग्राफी की स्पेशल सीरीज सात बजे विश्वजीत सर की, और रात को आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे ये सीजीएल का फ्री फाउंडेशन कोर्स है, और रात को बारह बजे संदीप सर की स्पेशल क्लासेस जीके की। तो बात करते हैं आर्टिकल के साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन की, जिसमें आप इस नंबर को सेव करके आप अपने डाउट्स, अपनी प्रॉब्लम्स हमारे साथ शेयर कर सकते हो, और साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए गूगल फॉर्म को भर के भी आप अपनी डाउट्स हम तक भेज सकते हो। आर्टिकल का पहला क्वेश्चन, अगर हम आर्टिकल की बात करें तो टाइप्स आपको पता ही है, डेफिनेट और इनडेफिनेट। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं वो जरा देखो। ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन। सुपरलेटिव डिग्री के साथ दा लगाते हो, जरा इस बात को ध्यान रखना। इससे पहले आपको कौन सा क्लास था सर? तीन पैंतालीस पर फ्रेजल वर्ब का। हाँ, चार बजे, सवा चार बजे अनअकैडमी पर क्लास होती है, उसके लिए आपको अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। अब इसको देखो, आपको पता है कि जब भी हम सुपरलेटिव डिग्री की बात करते हैं तो सुपरलेटिव डिग्री के साथ क्या आता है? दा आता है। तो अब क्वेश्चन में वन ऑफ, ये भी सुपरलेटिव है, ये देखो प्रीटिएस्ट क्या है? सुपरलेटिव, और सुपरलेटिव है तो इसके साथ क्या आएगा? दा। इसे नोट कर लो कि सुपरलेटिव डिग्री के साथ में हम दा का प्रयोग करते हैं। अब अगर वाक्य में ऑफ the two आ जाए तो कॉम्परेटिव डिग्री यूज करते हैं, क्योंकि दो के साथ तो कंपैरिजन ही हो सकती है। लेकिन एक चीज और ध्यान रखना, दो के साथ ऑफ the two तो आता ही है, उससे पहले दा भी आता है।
ऑफ द टू के साथ कॉम्परेटिव डिग्री आएगी और आर्टिकल के रूप में आप द का यूज करोगे। जरा इस क्वेश्चन को देखो, drawing out my multi tool I unfold the longer of the two blades. Drawing out my multi tool I unfold the longer of the two blades. हाँ हाँ, अनअकैडमी पर भी फ्री क्लास ही है भाई। अब इसमें देखो, लॉन्गर आपका कॉम्परेटिव डिग्री है, हाँ है, उसके साथ द आना चाहिए था, आया है, हाँ आया है। इसका मतलब इस सेंटेंस में कोई गलती है? अरे नहीं है। क्यों? क्योंकि जो सही चाहिए वो सही दिया गया है। नेक्स्ट, कभी कभी कॉमन नाउन का प्रयोग एब्स्ट्रैक्ट नाउन की तरह होता है, क्योंकि फिर वो किसी चीज को क्वालिटी बताता है। जैसे the student in him dead, तुम्हारे अंदर का स्टूडेंट मर चुका है। जैसे हम लिखते हैं द क्रिकेटर इन हिम। आपने देखा है पहले के जमाने में दुकान पे सामान लेने जाते थे और वहीं पर हम बॉलिंग कराना शुरू कर देते थे। ये वाली प्रथा अब खत्म हो गई, अब ऐसा कोई नहीं करता। तो the cricketer in him is lost. अब यहां क्रिकेटर का मतलब क्रिकेटर नहीं है, यहां क्रिकेटर का मतलब है वो क्वालिटी, या स्टूडेंट का मतलब स्टूडेंट नहीं है, स्टूडेंट का मतलब वो क्वालिटी। तो देखो, because they are miserable themselves, they cannot abide and happiness of others. इसका जवाब दीजिए। सेशन को एक बार शेयर कर लीजिए, जितने लोग भी लाइव हैं सभी लोग एक बार सेशन को शेयर कर लीजिए। अब यहां पर जो हैप्पीनेस है ना उसको डेफिनेट किया गया है, डेफिनेट किया गया तो क्या आ जाएगा, द हैप्पीनेस. अब इसका मतलब ये नहीं है कि हैप्पीनेस के साथ हमेशा द आएगा, यहां पर आएगा क्योंकि यहां पर जरूरत थी। नेक्स्ट, इसको देखो, neither the concept of polytheism nor X-ray diffraction technique was known in Dembski's time. ओ भाई साहब, यहां मुद्दा यह है कि जो भी इन्वेंटेड थिंग्स हैं, जितनी भी इन्वेंटेड थिंग्स हैं, उनके साथ आपको किसका यूज करना है, द का यूज करना है। जब भी हम इन्वेंटेड थिंग्स, आविष्कृत चीजों की बात करेंगे तो उनके साथ द आता है। अब यहां पर एक ही इन्वेंटेड थिंग्स है एक्सरे, तो क्या होना चाहिए था, नॉर द एक्सरे, क्योंकि ये कैसा है, ये यहां पर डेफिनेट है या हम कह सकते हैं वो इन्वेंटेड है। क्या एक्सरे जैसी कोई दूसरी टेक्नोलॉजी है? नहीं है। यूनिक हो गया, हाँ हो गया, तो डेफिनेट द आर्टिकल द आएगा, हाँ आएगा। नेक्स्ट, अब म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की बात करें तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के साथ भी हम किसका यूज करते हैं, द का। जैसे ही प्ले द वायलिन, या हमने लिखा I like the piano.
He likes the guitar. तो ये सभी क्या है? ये सभी आपके म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के साथ भी द का यूज करते हैं। देखो, he also loved music and was an accomplished musician playing flute, harpsichord and clavichord. तो द, ए, एन या फिर नो आर्टिकल। हम्म, सही हो रहे हैं क्वेश्चन। तो यहां पर फ्लूट क्या है? फ्लूट आपका म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है तो क्या लगेगा? द। द के कुछ अन्य प्रयोग, अगर नदियों की बात करें द आता है, खाड़ी की बात करें द आता है, महासागर की बात करें हमेशा द आता है, माउंटेन सीरीज की बात करें हमेशा द आएगा, दिशाओं के नाम की बात करें हमेशा द आएंगे। और इसकी ट्रिक क्या है? ट्रिक है दुनिया में हर वो चीज जो जगह घेरती हो, क्या करती हो? दुनिया में हर वो चीज जो जगह घेरती हो उसके साथ हम किसका प्रयोग करते हैं? द का प्रयोग करते हैं। तो आ जाओ कुछ क्वेश्चंस में। एग्जाम्पल देखो, the Bay of Bengal, the Red Sea, the Pacific Ocean, the Himalayas, the West, ये दिशा का नाम है और इसके साथ हमने द लगाया है। तो देखो, similarly the goddess personifications of the Ganga and Yamuna rivers are often depicted as riding crocodiles. देखो क्या गलती है, पिक कर लेना। और रूल्स इसलिए दे रहे हैं, कुछ बच्चों ने बोला था हमसे कि सर रूल्स नहीं लिख के देते हो। लो भाई, जो मांगोगे वो मिलेगा, जो चाहिए वो मिलेगा, लेकिन पेपर फोड़ के आना, उधर से रोते हुए मत आना कि सर मेरा ये वाला क्वेश्चन नहीं हुआ। पेपर हंड्रेड परसेंट फोड़ के ही आना। अब इसको देखो, जब गंगा नदी के साथ दा लगाए तो यमुना नदी के साथ भी दा आएगा, the Ganga and the Yamuna. Next, the leatherback turtle population in a Atlantic Ocean ranges across the entire region. सही हो रहे हैं ना? टॉपिक वाइज ज्यादा मजा आ रहा है, मेहनत हमने ज्यादा कर ली है आप लोगों के लिए, मेहनत हमें ज्यादा करनी पड़ रही है, लेकिन इसका फायदा आपको मिल रहा है। कल किसका एग्जाम है? कल किसका किसका एग्जाम है बताइए भाई। अब अटलांटिक एक ओशिन है और महासागर के नाम के साथ हम दा का यूज करते हैं, the Atlantic ocean.
क्या रहेगा? The Atlantic Ocean. Next, before the growth of mining companies the coal from north east was often sent by monks to London. दिशाओं के नाम के साथ भी हम दा लगाते हैं, उसी बात को ध्यान में रखना है। दस को है। अब इसको देखो, अब दिशा है ना ये नॉर्थ ईस्ट, तो इसके साथ भी दा आ जाएगा। अब तो टॉपिक वाइज वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो रही ना, इतने वीडियोस कर दिए टॉपिक वाइज, छोटे बड़े हर तरह के। भौतिक स्थान, कोई फिजिकल पोजीशन की बात करें, जैसे लेफ्ट राइट टॉप बॉटम, इनके साथ भी द आता है, जैसे the left, the right, on the top, on the bottom, इनके सबके साथ द आता है। द्वीप समूह की बात करें, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, उनके साथ भी द आता है। धार्मिक पुस्तकों की बात करें, धार्मिक ग्रंथों की बात करें, उसके साथ भी द आता है। ऐतिहासिक इमारत स्मारक जैसे हुमायूं का मकबरा, ताजमहल, कुतुब मीनार, उनके साथ भी द आता है। न्यूज़पेपर की बात करें, इनके साथ भी हम द का यूज करते हैं। नहरों के नाम के साथ भी द आता है, जैसे द बॉटम, ये फिजिकल पोजीशन है। द अंडमान्स, ये द्वीप समूह है। द वेदास, ये धार्मिक ग्रंथ है। द रामायणा, ये भी धार्मिक ग्रंथ है। द हिंदू, ये रिलीजियस कम्युनिटी है। द पनामा कैनाल, ये नहर का नाम है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो एग्जाम्पल देखो, take Aleut, the language of the Aleutian Islands, west of Alaska, surviving mainly in just one village. थोड़ा घुमावदार क्वेश्चन है, लेकिन आप लोग इसका जवाब दे सकते हो। क्वेश्चन थोड़ा घुमाने वाला है, बट आप इसका जवाब दे सकते हो। अब थोड़ा मजा आ रहा है ना english पढ़ने में। हमने आपको हमेशा बोला है कि आपका जब मन लगने लग जाएगा तो आपको सारी चीजें अच्छी लगेंगी, और आपका मन तभी लगता है जब एग्जाम करीब होता है। एग्जाम करीब होने पर ही आपका मन लगता है। यहां पर देखो, बेस्ट दिशा का नाम है और दिशा के नाम के साथ दा आता है। द बेस्ट ऑफ अलास्का होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था? The best of Alaska. Alaska के साथ थोड़ी ना दा आएगा, वो तो जगह का नाम है। द बेस्ट ऑफ अलास्का होना चाहिए था। Next, despite its ranking at a bottom of most important international development indexes, the conflict is shrouded by confusion. Despite its ranking at a bottom of most international development indexes, the conflict is shrouded by confusion.
अब भाई इसको देखो, ये बॉटम फिजिकल पोजीशन है ना, the bottom, the top, the right, the left, ये सब आपके क्या हैं? ये सभी आपके फिजिकल पोजीशन के नाम है। और फिजिकल पोजीशन की बात करेंगे तो उसके साथ हम हमेशा द का यूज करते हैं, हमेशा द का यूज करेंगे। Next, there are several mentions of the animal in Rigveda as well as the Bible. धार्मिक ग्रंथों के नाम के साथ द लगाते हैं। लाइक कौन करेगा? आप लोग तो लाइक करेंगे ना कि आपका टॉपिक चल रहा है, आपके मन का टॉपिक आया हुआ है। नहीं मन का आया तो बोल दो, जो मन का हो वो बता दो, वो ले आएंगे। लेकिन अगर मन का आया तो लाइक करो। फिर ऑफ द मोस्ट भी देख लेते हैं, कहां ऑफ द मोस्ट था, कौन से क्वेश्चन में ऑफ द मोस्ट था वो बता देना भाई। यहां पर देखो, ऋग्वेद एक धार्मिक ग्रंथ है और धार्मिक ग्रंथ के साथ द का प्रयोग करेंगे। Next, he had also joined others from the ship's company in a sponsored run along Suez Canal in aid of a cancer charity. अब देखो, सुएज कैनाल, नहरों के नाम के साथ भी द आएगा, तो क्या होना चाहिए था? The Suez Canal. Next, समानता नाउन प्लस ऑफ नाउन का प्रयोग होने पर पहले नाउन के साथ द का प्रयोग होता है। इसको ऐसे समझो, नाउन वन आ जाए, फिर ऑफ आ जाए, फिर एक और नाउन आ जाए, तो पहले वाला नाउन हमेशा डेफिनेट होगा, फिर आपको द लगाना पड़ेगा इसके साथ। फिर पहले वाला नाउन कैसा होगा? डेफिनेट होगा, और डेफिनेट होगा तो उसके साथ हम द का प्रयोग करेंगे। देखिए, member of the college's Communist League was a firebrand who would launch a sit in और protest march at a moment's notice. Company के नाम के साथ कभी किसी आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है, किसी भी कंपनी के नाम के साथ कोई आर्टिकल नहीं आता।
अब इसको देखो, member of the colleges communist, दो नाउन एक साथ आ गए, पहले वाले के साथ द आएगा ही आएगा, बाद वाले के साथ सोच समझ के डिसाइड कर लेंगे। ऑर्डिनल नंबर, ये हमने आपको बताया, जैसे the first plus noun, the second, इसके साथ भी नाउन आएगा, द लास्ट, इसके साथ भी नाउन होगा, द फॉर्मर, इसके साथ भी नाउन होगा, द बैक, इसके साथ भी नाउन होगा, द ओनली, इसके साथ भी नाउन होगा। ये सभी कहलाते हैं आपके ऑर्डिनल नंबर, जिसे हम कहते हैं क्रमवाचक विशेषण। इनके साथ हमेशा द आता है। एग्जाम्पल देखो, the collection eventually comprise 48 volumes, it last published 3 years after Pusey's death. Exam review कराया तो है सुबह, देखिए 12:45 पर, अभी रात को फिर 9:30 बजे कराएंगे। सब कुछ हो रहा है, बस आप तक पहुंच, आप उस तक पहुंच नहीं रहे हो। शायद आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो आपको पता नहीं चलता है। अब यहां पर ए लास्ट नहीं होना चाहिए था, द लास्ट होना चाहिए था। क्या रहेगा? The last. Next, यदि कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन वाक्य में पहली बार आता है तो उसके साथ हम किसका यूज करते हैं? इंडेफिनिट आर्टिकल ए और एन का। अगर वो दूसरी तीसरी बार आता है तो उसके साथ हम द का यूज करेंगे। भाई किसी चीज से हम पहली बार मिले हैं, किसी चीज की चर्चा हमने पहली बार की है तो वो मेरे लिए इंडेफिनिट है, लेकिन जब हम बार बार उसके साथ मिल रहे हैं, उससे मिल रहे हैं, तो वो मेरे लिए डेफिनिट हो जाता है। जैसे आई सा अ मैन, ये पहली बार है। अब उसी मैन की बात हमने दूसरी बार कर दी, दूसरी बार कर दी तो देखो उसके साथ क्या आ गया, तो उसके साथ हमने द का यूज किया है। ये लो, the plus adjective plus plural noun, ये भी ध्यान रखना। इनको सबको लिख लो, इधर लिखे आपके एडजेक्टिव और इधर लिखा है प्लूरल नाउन, इधर एडजेक्टिव है और इधर प्लूरल नाउन है। इधर लिखा हमने रिच तो प्लूरल नाउन हो गया द रिच. इधर लिखा हमने पुअर तो प्लूरल नाउन हो गया द पुअर. एडजेक्टिव है डीफ तो इसका प्लूरल नाउन है द डीफ. एडजेक्टिव है डम तो इसका प्लूरल नाउन है द डम।
एडजेक्टिव है सिक तो इसका प्लूरल नाउन है द सिक। एडजेक्टिव है ब्लाइंड तो इसका प्लूरल नाउन है द ब्लाइंड। ठीक है, तो यहां पर ये ध्यान रखना। और अगर प्लूरल नाउन सब्जेक्ट के रूप में आएगा तो उसके साथ प्लूरल वर्ब भी तो आएगी। अब देखो, I have just seen her smooching with a adorable Alan Rickman in her new video in demand. ये डिफरेंट कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है क्वेश्चन, डिफरेंट कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है ये। अब इसमें देखो, एडोरेबल के साथ ए थोड़ी ना आएगा, एन आना चाहिए, क्योंकि उसका प्रोनाउंसिएशन कैसा है, उसका प्रोनाउंसिएशन वॉवेल है। हम्म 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 कहाँ था फिर एन एडोरेबल सही कर दोगे रट्टू। अगर कभी भी पर या प्रति का सेंस आए तो उसके साथ भी आप ए और एन का प्रयोग करना। ठीक है, कई बार क्या होता है कि जब मेजरमेंट बताते हैं तो मेजरमेंट बताने के लिए हम द का प्रयोग भी करते हैं। इसको देखो, cabbage rolls were pre made by a dozen ready to pop into the oven. अब यहाँ पर ये मेजरमेंट की बात कर रहे हैं कि कपड़ा मीटर में बेचा जाता है, पेट्रोल लीटर में बेचा जाता है और केले दर्जन में बेचे जाते हैं। ये मेजरमेंट की बात हो रही है। और मेजरमेंट की बात करेंगे तो क्या करेंगे, बाय द डजन। क्या आएगा, by the dozen. Next, the का प्रयोग प्रॉपर नाउन से पहले जब किसी व्यक्ति के समान गुण या स्वभाव वाले व्यक्ति का बोध हो, जैसे कोई अच्छा क्रिकेट खेल रहा हो तो हम कह देते हैं तुम तो यार विराट कोहली बन गए, समान गुण की चर्चा कर दी। अगर कोई बहुत अच्छा राइटर है तो हम कहते हैं यार तुम तो शेक्सपियर बन गए, तो समान गुण की बात कर दी। जैसे he is the Tagore of Hindi poetry, अब उसके अंदर टैगोर के समान गुण आ गए तो टैगोर को यहां डेफिनेट कर दिया, डेफिनेट कर दिया तो दा आ गया। देखो ये बता ही दिया, धार्मिक समुदाय की बात करेंगे, आर्म फोर्सेस की बात करेंगे, जैसे the army, the navy, the air force, the coast guard. ये the art of Flavian dynasty is characterized by divergent official styles and imagery.
The art of Flavian dynasty is characterized by divergent official styles and imagery. जब भी हम किसी डायनेस्टी की बात करेंगे, जब भी हम किसी वंश की बात करेंगे, तो उसके साथ भी आपको द का यूज करना है। The plus वंश का नाम, ठीक है। तो क्या आ जाएगा? Of the Flavian dynasty. Next, hotel, restaurant, theatre, cinema, clubs, bank, shops, मरुस्थल, इन सब के नाम, समाचार पत्र है, बांध है, मैगजीन्स हैं, इन सब के नाम के साथ द आता है। और ये चीजें याद रखने लायक हैं। दासों का होटल का नाम है, द ब्रिटिश म्यूजियम म्यूजियम का नाम है, द सहारा डेजर्ट है, द भाखरा डैम डैम है, द इंडिया टुडे ये न्यूज़पेपर है, मैगजीन है। Individuals in both parties owed money to State Bank and its branches with wings out borrowing Democrats. Content पर बहुत मेहनत किया भाई मैंने, और आप लोगों को वो निचोड़ दिया है हमने। ऐसा नहीं है कि हमने पूरा आपसे कह दिया हो कि दस पेज हैं ये सब याद करके जाना, मैंने आप तक वही चीजें पहुंचाई हैं जो आपके लिए जरूरी है। तो देखो यहां पर भी स्टेट बैंक के साथ भी किसका यूज करेंगे, देखो to State Bank and its, ना यहां कुछ नहीं आएगा, दा आ सकता था। हालांकि यहां पर स्टेट बैंक एक कंपनी का नाम है और कंपनी के नाम के साथ कोई आर्टिकल नहीं। अरे दा ऑप्शन कहाँ है भाई, अपनी तरफ से बना दो। दा तो ये कंपनी का नाम है और कंपनी के नाम के साथ हम आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हैं। यूजेस ऑफ इंडेफिनिट आर्टिकल, ये आपको पता ही है, ए और एन कब यूज करेंगे। एक क्वेश्चन का जवाब दो। अरे यही है, वॉवेल वाले जान ही गए हो, कॉन्सोनेंट वाले जानते ही हो, कॉन्सोनेंट के साथ एन आए, ए आएगा, वॉवेल के साथ ए आएगा। Hundred dozen thousand million billion से पहले ए का प्रयोग करेंगे, जैसे a hundred rupees, a thousand rupees, a million subscriber, तो इनका ध्यान रखना। अच्छा, कौन से टॉपिक में आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं? कोई टॉपिक है जिसमें प्रॉब्लम आ रही है तो फिर हम उस टॉपिक को शेयर कर लें आपके साथ में, उस टॉपिक को डिस्कस कर लें आपके साथ में। बाकी मैंने कोई टॉपिक छोड़े नहीं है, रिवाइज ही करा रहा हूं। क्लोज टेस्ट की प्रैक्टिस मैं रोज करा रहा हूं, आप लोग भी करना।
क्लोज टेस्ट की प्रैक्टिस मैं रोज करा रहा हूँ, वोकैब की प्रैक्टिस रोज करा रहा हूँ, जो टॉपिक वाइज चीज़ें बन सकती हैं उनकी प्रैक्टिस मैं रोज करा रहा हूँ। अगर अभी भी कोई दिक्कत आ रही है तो फिर ये आपकी तरफ से दिक्कत है, मेरी तरफ से नहीं है, ठीक है। फिर भी अगर आप अपनी बात हम तक नहीं पहुंचा पा रहे हो तो इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म दिया गया है, उसको फिल कर सकते हो, ठीक है। हम मुलाकात करेंगे आपसे अपनी शाम की क्लासेस में। कमेंट जरूर किया करो, क्लास कैसी लगी ये हमें कमेंट करके जरूर बताया करो। कोई कमेंट ही नहीं करता है, कल डांटा था तो कमेंट किए हैं, रोज रोज नहीं डांटेंगे, आपकी भी तो वैल्यू है ना। रोज रोज डांट खाने चले आओगे, रोज रोज नहीं डांट सकते, बिना डांटे भी कमेंट करोगे, ठीक है। चलिए, थैंक यू, जय हिंद।